सभी स्टूडेंट के लिए एक न्यू चैप्टर। हालांकि इस चैप्टर का मैंने पहले वीडियो रिकॉर्डेड कर रखा था, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि सर लाइव क्लास में तो हो नहीं रहा, हम तो स्टार्टिंग से लाइव क्लास में ले रहे हैं। तो बड़ा छोटा सा चैप्टर है, चैप्टर का नाम है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। आज स्टार्ट करेंगे, दो तीन क्वेश्चन है, आज ही फिनिश्ड हो जाएगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेटेज की बात करें तो एग्जाम में एक आध बार आया हुआ है, वैसे बहुत रेयर केस होता है कि आता है, लेकिन अभी हमारे पास टाइम है तो हम तो पूरा लेके चलेंगे। तो सर ये चैप्टर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत कम आया हुआ है, लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले अगर आपको थोड़ा सा मैं याद दिलाऊं सर, सेमेस्टर चार, सेमेस्टर चार के अंदर आपने एक सब्जेक्ट लिया था sir cost account. Cost account के अंदर एक चैप्टर था मटीरियल। इस मटीरियल के अंदर काफी सारे पार्ट्स थे, जिसमें से एक पार्ट हुआ करता था eoq। लेकिन बहुत सारे बच्चों ने हो सकता है सेमेस्टर फोर में ना पढ़ा हो, क्योंकि जो बच्चे सेमेस्टर फोर के एग्जाम नहीं भी दे रहे हैं या फिर ना पढ़ा हो, सेमेस्टर फाइव में शिफ्ट तो होंगे ही होंगे। तो इसलिए मैं बिल्कुल भी ऐसा अजम्पशन नहीं लूंगा कि आपने पहले पढ़ रखा है। मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से लेके चलूंगा आपका कि eoq क्या होता है और न्यू कॉन्सेप्ट है। जिसने पढ़ रखा होगा तो थोड़ा हेल्प मिल जाएगा, बाकी हम स्टार्टिंग से करेंगे। पहले नाम समझ लेते हैं sir. Economic order quantity, economic का मतलब क्या होता है? हम बात करते हैं स्टॉक। सर स्टॉक को रखना भी एक बहुत बड़ी कला है। स्टॉक को कैसे मैनेज किया, कैसे किया जाए, ये बहुत बिग चैलेंज है। सारा मैनेजमेंट स्टॉक के मैनेजमेंट पे ही किसी ऑर्गेनाइजेशन के किसी प्रोडक्ट का प्राइस का डिसाइड हो पाता है। किसके बेसिस पे? हमारा स्टॉक के बेसिस पे। क्योंकि अगर आपने स्टॉक को ठीक से नहीं रखा तो रिजल्ट क्या होगा, आपका स्टॉक वेस्टेज होगा। वेस्टेज होगा तो आपका कॉस्टिंग क्या होगा, बढ़ जाएगा। और जब आपका कॉस्टिंग बढ़ जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में आपके प्रोडक्ट का कॉस्ट भी बढ़ेगा, जिससे मार्केट में आप कंपटीशन नहीं कर सकते। तो नॉर्मली स्टॉक को रखने का एक, जो हम स्टॉक रखेंगे सिर्फ उसके रखने की खर्चे की बात नहीं होगी। यानी अगर आपको स्टॉक कई बार जनरली हम क्या करते हैं नॉर्मल लाइफ में अगर मैं बात करूं तो आपके घर से बहुत दूर दुकान है, दूर, तो आप राशन की बात करूं तो एक महीने का एक साथ ले आओगे, लेकिन आपके पास ऑप्शन है कि एक साल का भी ले सकते हो।
लेकिन एक साल का कैश क्यों नहीं ला रहे? क्योंकि डर है कि खराब हो जाएगा, पहला। दूसरा डर है रखेंगे कहाँ, रखने के लिए जगह भी तो चाहिए। तो आप एक महीने में एक बार राशन लेके आते हैं घर में, तो एक बात समझ लीजिए, जितने भी घर के मेंबर हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं, वो सब eoq का हिसाब से काम करते हैं। फर्क इतना सा है कि हम जो है एक फार्मूला बेस पे और एक न्यूमेरिकल बेस पे पढ़ के समझते हैं, और उन्होंने प्रैक्टिकल लाइफ में करा हुआ है। कभी आप इतना सारा सामान इकट्ठा नहीं करोगे, आप पूछोगे इतना सारा सामान सस्ता मिल रहा है ले लें, सस्ता मिल रहा है फिर भी वो लिमिट में लेंगे, कहेंगे ज़्यादा लेके क्या फ़ायदा, खराब ही हो जाना है। तो हमें सामान को लेके आना है। इकोनॉमिक का मतलब क्या, सामान को जब लाएं तो हमारे ऊपर कॉस्ट जो पड़े वो मिनिमम पड़े, बहुत मिनिमम। ऑर्डर यानी आपको उतना ही सामान लाना है, क्या लेके आना है, क्वांटिटी। क्वांटिटी का मतलब यहां सामान से, ऑर्डर मतलब उतना सामान लेके आना है कि आपका वेस्टेज ना हो। लॉ क्या कहता है और रूल क्या कहता है, क्योंकि जितने भी इसके रूल एंड रेगुलेशन लिखे गए हैं सर, वो लिखे गए हैं किसके हिसाब से सर, वो लिखे गए हैं हमारे इस, इसमें कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंट, क्योंकि ये बेसिकली कॉस्टिंग का एक चैप्टर है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट थोड़ा बहुत इसके अंदर यूसेज हो जाता है। तो यहां पे क्या कहा गया कि भैया eoq वहीं पे आपका बराबर माना जाएगा जहां पे ऑर्डरिंग कॉस्ट, कुछ जहां पे ordering cost is equal to बराबर हो जाए आपका कैरिंग कॉस्ट से। मेथड ये कहता है जब बराबर हो जाए तब मान लेंगे कि आपका बहुत ठीक ठाक चल रहा है एक फॉर्मूले के बेसिस पे। सर <clears throat> अगर मैं बात करूं eoq कैसे निकाला जाएगा, पहले मैं फॉर्मूला लिख देता हूं फिर इसको समझ लेंगे। EOQ is equal to two A O और under root divided by C. एक एक को समझ लेते हैं। ए का मतलब sir annual demand, annual demand sir annual demand का मतलब जो पूरे साल में आपकी यूसेज है, जरूरत है। ओ का मतलब ordering cost. Sir ordering cost क्या है? ऑर्डरिंग कॉस्ट है सामान को लाने का खर्चा।
इसमें हर चीज जुड़ा हुआ है सामान को लाने के खर्चे में। फोन किया उसका भी खर्चा, इसके साथ साथ सामान को लाने में जो किराया लग रहा है उसका भी खर्चा, ईच एंड एवरीथिंग का एक्सपेंसेस जुड़ा हुआ है। इसके बाद दो को तो एक्सप्लेन नहीं करना, अंडर रूट को भी एक्सप्लेन नहीं करना। C, C that is carrying cost. Sir carrying cost क्या होता है? रखने का खर्चा। सर रखने का खर्चा बहुत ज्यादा होता है। बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम ही है, बड़े बड़े फ्रीजर बना रखे हैं, डीप फ्रीजर बना रखे हैं, गोडाउन बना रखे हैं कि किराए पे देते हैं कि भाई हम तुम्हारे सामान रखेंगे, महीने के हमें इतने पैसे देने होंगे। तो ये क्या हो गया हमारा कैरिंग कॉस्ट। सर एक इसमें छोटा सा पॉइंट आ सकता है क्वेश्चन में, कैरिंग कॉस्ट हमेशा होगा आपका परसेंटेज के टर्म्स में गिवन हो सकता है। परसेंटेज अगर गिवन है तो पता है किसके ऊपर होगा आपका, आपका यूनिट प्राइस के ऊपर होगा। कैरिंग कॉस्ट और क्या हो सकता है सर? एग्जाम्पल के तौर पे आपने जो सामान खरीदा उस पे इंटरेस्ट गया, वो भी कैरिंग कॉस्ट का पार्ट है, क्योंकि आपने सामान खरीदा उसको रखने के लिए जो भी इंटरेस्ट पेड किया वो भी क्या है सर हमारा कैरिंग कॉस्ट का एक पार्ट है इंटरेस्ट। और क्या है सर, और क्वेश्चन में बता देगा क्लियरली कैरिंग, कैरिंग कॉस्ट का क्या क्या पार्ट है। सर फॉर्मूला तो ठीक है, इस फॉर्मूले को एक बार प्रूव कर लेते हैं। वैसे हालांकि एग्जामिनर कभी पूछेगा नहीं, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूं आपको। सर लॉ कहता है, क्वेश्चन कहता है और ऑथर ये कहते हैं सर ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट जहां बराबर हो जाए उसे हम कहेंगे इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। थोड़ा और फॉर्मूले को आगे लेके चलते हैं। सर ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या होता है? ऑर्डरिंग कॉस्ट का मतलब है सामान को लाने का खर्चा। अगर मैं कहूं आपको एनुअल डिमांड दे दूं, मैं एनुअल निकालना चाहता हूं, एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालना चाहता हूं। आप सिंपल सी बात है, मुझे बताना कि मुझे दस हजार यूनिट की रिक्वायरमेंट है, मुझे पूरे साल में दस नहीं ले लेते, सिंपल एग्जांपल लेते हैं, बारह हजार यूनिट की रिक्वायरमेंट है और एक बार में मैं हजार यूनिट लाऊंगा। वन टाइम कितने लाऊंगा मैं? ये एनुअल डिमांड है जिसको मैं ए कर रहा हूं। एक बार में कितना लाऊंगा? हजार। तो सबसे पहले तो ये पता करो कि आप कितनी बार जाओगे सामान लेने के लिए। आपका पूरे साल में कितने सामान की जरूरत है यूनिट की, और एक बार में कितना उठा के ला सकते हो? हजार ला सकते हो। तो आपका पूरे साल की जरूरत कितनी बार जाना पड़ेगा? बारह बार जाना पड़ेगा। और मैंने कहा हर बार आने जाने का ऑर्डरिंग कॉस्ट, जिसको मैं ओसी से डिनोट कर रहा हूं, हर बार आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट सौ रुपए है। तो आप मुझे बताइए एनुअली आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट पे कितना खर्चा आएगा? बड़ा बेसिक सा सवाल है।
बच्चे कह रहे हैं सर ये नहीं। चलिए बारह सौ रुपए। अब इस बारह सौ को समझते हैं आपने निकाला कैसे। सर बारह सौ को आपने निकाला, आपने कहा सर बारह हजार और divided by, sir divided by कितनी बार आना जाना पड़ेगा, एक बार में कितने यूनिट लोगे, हजार, और आपके कितने रुपए लगेंगे सर, यानी आपने बता दिया सर बारह सौ रुपए इस तरीके से हमारे खर्चे आएंगे, क्योंकि बारह चक्कर लगेंगे और एक बार के चक्कर के मेरे कितने पैसे लग रहे हैं सौ, तो दैट इज बारह सौ रुपए हमारा खर्चा आ जाता है किस पे, ऑर्डरिंग कॉस्ट पे। यानी सर इसको फॉर्मूले में एक्सप्लेन करें तो एक सर्टेन क्वांटिटी है ये हमारा, ऐसा क्वांटिटी जिसको हमें लेके आना है वहां से उठा के, उसको बोला जाएगा EQ, EQ बोला जाता है, इकोनॉमिक क्वांटिटी बोला जाता है। यानी अगर मैं फॉर्मूला लिखूं तो सर, या मैं इसे eoq बोल दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, A divided by eoq into में OC, OC या फिर मैं O कर देता हूं सिर्फ O, यानी यही फॉर्मूला लगाया है, जितने यूनिट आपको लेके आना है, एक इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी है जो कि हमारा कितना है सर हजार, A divided by eoq into में O। इसका मतलब आपका ये पॉइंट रहता है कि ये फॉर्मूले से आप निकाल पाओगे कि आपका एक बार का पूरे साल का, पूरे साल का कितना खर्चा होगा किसी सामान को लाने का। तो ये फॉर्मूला क्या बताता है सर, पूरे साल का खर्चा, किस चीज का खर्चा, सामान लाने का, सामान लाने का, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं, अब कैरिंग कॉस्ट की बात कर लेते हैं। कैरिंग कॉस्ट क्या होता है सर, सामान को रखने का खर्चा। अब जब सामान को रखने की बात करें तो सामान का रखने का खर्चा हमारा चेंज होता रहता है।
मान लेते हैं एक छोटा सा एग्जांपल, मुझे मिल्क को रखना है फ्रीजर में। इस फ्रीजर की कैपेसिटी 100 लीटर का है, 100 लीटर का है। अगर मैं एक फ्रीजर किराए पे लेता हूं, मान लो 500 रुपए किराए पे लेता हूं, तो मेरा कैरिंग कॉस्ट क्या हुआ 500। अगर मैं 50 किलो मिल्क, 50 लीटर मिल्क लेता हूं, तब भी कैरिंग कॉस्ट कितना रहेगा 500। अगर मैं लेता हूं मान लो 90 लीटर, 90 लीटर मिल्क लेता हूं, तब भी कैरिंग कॉस्ट क्या रहेगा 500, क्योंकि इसमें हम 100 लीटर रख सकते हैं। जैसे ही मैंने 105 लीटर मिल्क लिया तो मेरा कैरिंग कॉस्ट कितना होगा, कौन बताएगा? 105 लीटर पे मेरा कैरिंग कॉस्ट कितना आ जाएगा, बताइए बताइए। 1000। अब ध्यान दीजिएगा जो मैं समझाना चाहता हूं, जैसे ही मेरे 5 लीटर मिल्क बिक जाएंगे तो मेरे पास कितना मिल्क रखना पड़ेगा, 100 लीटर रखना पड़ेगा। अब मेरा कैरिंग कॉस्ट कितना हो जाएगा, अगेन 1000 से कितने पे आ जाऊंगा, समझ रहे हो? यानी कैरिंग कॉस्ट फ्लक्चुएट हो सकता है, नहीं हो सकता। जितना ज्यादा सामान रहेगा कैरिंग कॉस्ट उतना, और जितना कम सामान रहेगा कैरिंग कॉस्ट क्या आएगा। तो सर इसको एवरेज मान लेते हैं, क्योंकि जहां पे आपको पता नहीं ना कि एक्चुअल कितना लगना है, उसको क्या मान लिया जाएगा, हमारा सिंपल एवरेज मान लिया जाएगा। तो अगर मैं कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला लिखूं तो सर कैरिंग कॉस्ट यानी सी, तो कैरिंग कॉस्ट क्या होगा हमारा eoq, eoq यानी आपको इतना सामान लाना है, लेकिन हर बार इतने सामान इंटू में कर देता हूं मैं कैरिंग सी, ये तो हो गया eoq इंटू में सी, ये तो हो गया रखने का खर्चा। लेकिन सर ये जो रखने का खर्चा ये एवरेज लेना पड़ेगा, इसलिए इसको डिवाइड किससे करना पड़ेगा, तो ये खर्चा आता है सामान को रखने का। अब क्वेश्चन क्या कहता है, जहां ऑर्डरिंग कॉस्ट और जहां पे कैरिंग कॉस्ट एक बराबर हो तो आपका इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बनेगा। सिंपल सी बात है, इस इक्वेशन को ही रख लेते हैं सर। इक्वेशन क्या है हमारा, पहला ऑर्डरिंग कॉस्ट रख लेते हैं, क्या कहता है A divided by EOQ into में ओ इक्वल रख लो कैरिंग कॉस्ट को, क्या कहता है eoq डिवाइडेड बाय क्या 2 इंटू में सी। इसको सॉल्व करते हैं सर, जब इसको हम सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा ये ए ओ, और इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा ए ओ ऊपर आ गया यहाँ। अब इसको मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारा, eoq का मैं डायरेक्टली कर रहा हूं, स्क्वायर आ गया। जब इसको करोगे तो टू इससे मल्टीप्लाई करके सी नीचे आ जाएगा। यही सिचुएशन बन रहा है जब पूरा सॉल्व करोगे। अब eoq के जब आप सॉल्व करोगे तो स्क्वायर को जब हटा दोगे तो क्या बनता है? तो सर इसमें थ्योरी अगर आता है कि what do you understand by eoq, what do you understand by eoq, तो जवाब है सर eoq का मतलब होता है where ordering cost and carrying cost equal, that is called economic order. Simple सा जवाब है सर, थ्योरी में आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो जहां पूछा जाए। और इसके फिर कैसे लिखोगे, जहां पे इकोनॉमिक कॉस्ट ऑर्डरिंग कॉस्ट दोनों एक बराबर हो उसे हम इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी कहेंगे। सर साथ के साथ इसके एब्रीविएशन लिख दो, हम ए से हम एनुअल कॉस्ट को डिनोट करते हैं, सी से कैरिंग कॉस्ट को करते हैं, ओ से ऑर्डरिंग कॉस्ट को करते हैं। तो ये पूरा फॉर्मूले को एक्सप्लेन करोगे, थ्योरी के मार्क्स आपके पूरे मिल जाते हैं उसमें। यानी सर इस फॉर्मूले से हमसे क्या-क्या सवाल पूछा जा सकता है, एक बार ये भी क्या-क्या सवाल एग्जामिनर के द्वारा पूछा जा सकता है। तो सवाल पूछने की मैं बात करूं तो पूछा जा सकता है हमसे नंबर वन, आप eoq बताइए जो कि हम इस फॉर्मूले से बता देंगे। Number two, number of order बताइए। सर नंबर ऑफ ऑर्डर का मतलब अगर आपको बारह हजार यूनिट है और एक बार में हजार यूनिट लाओगे तो कितने नंबर आपके होंगे ऑर्डर के? अगर आपके, मैं सिंपल सा सवाल पूछ रहा हूं, बारह हजार किलो की जरूरत है, एक बार में आप एक किलो, एक, एक हजार किलो उठा के ला सकते हो, तो बताओ कितनी बार जाना पड़ेगा? बारह बार। तो सिंपल सी बात है, नंबर ऑफ ऑर्डर की अगर मैं बात करूं, एग्जामिनर पूछेगा नंबर ऑफ ऑर्डर, तो नंबर ऑफ ऑर्डर सर होता है A divided by E O Q. Number of क्या है ये? अगर पूछ लिया जाए एनुअल ऑर्डरिंग कॉस्ट बताइए, तब तो फॉर्मूला मैंने लिखा है पूरे साल का खर्चा ऑर्डरिंग का, वो लगा दो। तो एक नंबर ऑफ ऑर्डर पूछा जा सकता है। तो पहले यहां तक बताइए, कोई डाउट है किसी को तो बताइए फटाफट। यहां तक किसी को कोई डाउट है eoq में? बस सिंपल सा बात है, अब क्वेश्चन देखना है, फॉर्मूला लगाना है, और एक क्वेश्चन मैं आपको करने को दूंगा, एक क्वेश्चन मैं अभी करके दिखाऊंगा। ज्यादा टाइम लगना नहीं है, फटाफट हो जाना है। नहीं, चलिए एक सवाल देख लेते हैं। हालांकि इसे ज्यादा मिनिमाइज करने वरने की आवश्यकता है नहीं।
क्या कहता है? ABC limited purchase 9000 unit of spare parts annual requirement. तो सर ए दे दिया 9000, समझिएगा। आगे कहता है ऑर्डरिंग वन मंथ, कहता है कि एनुअल रिक्वायरमेंट, कहता है 9000 unit spare parts is annual requirement, ordering one month usage at time, हम एक बार में एक महीने का मंगा लेते हैं। ईच स्पेयर पार्ट्स का कॉस्ट जो है, यानी कॉस्ट कितने का है सर? बीस रुपए का। The ordering cost per order, यानी ओ दे दिया पंद्रह। कैरिंग कॉस्ट पंद्रह परसेंट पर यूनिट। सी, मैंने देखिए पीछे क्या कहा था सर, कैरिंग कॉस्ट हमेशा जब भी देगा तो किसका परसेंटेज निकालोगे? यूनिट प्राइस का परसेंटेज। तो कैरिंग कॉस्ट अगर मैं यहां पे निकाल के दिखाऊं तो कैरिंग कॉस्ट कहता है पंद्रह परसेंट, that is किसका होगा? बीस रुपए का पंद्रह परसेंट, जो कि आ जाता है तीन रुपए। You have ask suggest the more economical purchase policy of the company, यानी क्वेश्चन ने घुमा के पूछा मोर इकोनॉमिकल यानी eoq बता दीजिए। एक तो ये क्वेश्चन पूछा गया। What is the advice would you offer, how much would save company per year. कहता है कि कंपनी को बताइए कि कितना पैसा कंपनी हर साल सेव कर पाएगा। तो सर सबसे पहले इसमें तो ये तो पता ही नहीं है, तो ध्यान से सुनिए। पहले कहता है कंपनी एनुअली हर महीने ordering one month usage at a time, जितना एक महीने में यूसेज होगा उतना ही मंगवाएंगे। यानी कहने का मतलब है सर एक महीने में जो भी यूसेज है वो मंगवाएंगे। कहता है हमें एडवाइस करना है कि आपके कितने पैसे बचाए जाएंगे। सबसे पहले तो हम eoq निकाल लेते हैं, उसके बाद देख लेंगे कितने पैसे बचेगा। eoq का फॉर्मूला क्या है हमारा सर? eoq का फॉर्मूला है हमारा टू ए ओ, चलिए टू फॉर्मूले का पार्ट है इंटू ए, ए क्या दे रखा है हमें नौ हजार, ओ कितना दे रखा है हमें ट्वेंटी नहीं फिफ्टीन, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय सी निकाल लिया तीन। चलिए निकालिए, बताइए क्या आता है तीन सौ। कितने आ रहे हैं सर? तीन सौ यूनिट। वो कहता है एक महीने में हम हर महीने सामान लेके गए एक महीने का यूसेज। eoq कहता है भाई तू तीन सौ यूनिट लेके रहा है, आके लेके आ तो बढ़िया रहेगा। अगर मैं तीन सौ यूनिट लेके आता हूं तो नंबर ऑफ ऑर्डर बता सकते हो सर? नंबर ऑफ ऑर्डर नौ हजार यूनिट है डिवाइडेड बाय तीन सौ, यानी यानी हमारा फॉर्मूला और हमारा मेथड कहता है कि आपको तीस बार जाना चाहिए, लेकिन ये कहता है हम लेके आएँगे। यानी क्वेश्चन में ये फॉलो जो कर रहे हैं eoq, वो क्या फॉलो कर रहे हैं सर? उनका eoq है, वो कहते हैं सर 9000 की जरूरत है, ठीक है, लेकिन हम 12 बार में लेके आएँगे। तो सर एक बार में कितने लाने की बात कर रहे हैं वो? 700। तो बोलता है कि अब देखो यहाँ तक पहले तो eoq निकाल दिया, what is advice would you offer and how much would save. कहता है कि अगर आप 750 के हिसाब से लेके आते हो तब कंपनी के लिए महँगा पड़ेगा सस्ता पड़ेगा वो बता दो, या फिर आप 300 जो आपने निकाला है ना 300, इसके हिसाब से बता दो कंपनी को क्या पड़ने वाला है। तो सर हम 300 के हिसाब से पूरे साल का खर्चा निकाल लेते हैं और 750 के हिसाब से पूरे साल का खर्चा निकाल लेंगे। दोनों में से क्या सेव होना है क्या बचना है वो हम इजीली क्या कर सकते हैं बता सकते हैं। तो एक बार 300 के हिसाब से पूरा खर्चा निकालने का फॉर्मूला देख लीजिए। फॉर्मूला क्या है, ये सिंपल सी बात है। अगर मुझे 300 के हिसाब से निकालना हो यानी एज पर eoq, तो eoq के हिसाब से हमारा एनुअल कॉस्ट क्या होगा सर? सर एनुअल कॉस्ट का मतलब होता है, सर एनुअल कॉस्ट का मतलब होता है, बड़ी सिंपल सी बात है, एनुअल डिमांड इनटू में रेट आपका इनटू में ordering cost, sorry plus, plus आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट पे खर्चा और प्लस कैरिंग कॉस्ट पे खर्चा। यानी पूरे साल का खर्चा होगा। एक तो सामान को जो आप पेमेंट करके आओगे वो खर्चा, एक सामान को रखने का पूरे साल का वो खर्चा और एक लाने का खर्चा, तीन ही खर्चा हो सकता है। तो अगर मैं यहाँ पे निकाल लूँ eoq के हिसाब से, तो एनुअल डिमांड कितना था सर? 9000। 9000 का रेट क्या मिल रहा था सर? 20 रुपए। ऑर्डरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट का खर्चा निकालने के लिए पीछे फॉर्मूला भी लिखा था, ऑर्डरिंग पूरे साल का खर्चा निकालने के लिए ए डिवाइडेड बाय eoq। तो सर ये कितना आएगा? 9000 डिवाइडेड बाय eoq क्या था 300 और एक बार में 15। सी की बात करते हैं तो क्या था eoq divided by 2, eoq क्या था हमारा 300 डिवाइडेड बाय 2 इंटू में एक बार का खर्चा 3। तो सर जवाब दीजिए क्या आता है, इस दोनों का 450 आ गया। और इसका, इसका, इसका पहले बताओ 18,000, 1,80,000 प्लस इसका 450, तो आप 18 क्या बोल रहे थे, तो ये आ जाएगा हमारा एक अस्सी, एक अस्सी नौ सौ। कुछ बच्चों को विजुअल नहीं हो सकता, अभी दिखा देते हैं।
चलिए क्वेश्चन तो ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है, सवाल सवाल देखना चाहिए आंसर। अब इसके हिसाब से भी निकाल लेते हैं सर। तो इसके हिसाब से देखा जाए तो कॉस्ट क्या आएगा सर? कॉस्ट आएगा 9000 और गुना में क्या रहेगा टोटल बीस रुपए का। इसमें प्लस कर देंगे लाने ले जाने का खर्चा, तो eoq क्या है यहाँ 750, तो यानी 9000 डिवाइडेड बाय 700 और गुना में 15, और इसमें और ऐड कर देंगे, क्या ऐड करोगे सर? कैरिंग कॉस्ट, वो क्या होता है eoq, यानी 750 डिवाइडेड बाई टू इंटू में 3, तो सर ये वाला खर्चा तो एक अस्सी आ जाएगा और प्लस इसका क्या खर्चा आ रहा है, इसका बताइए एक सौ ग्यारह सौ। देखिए एक तरफ ऑर्डरिंग कॉस्ट में आप समझिएगा, ऑर्डरिंग आप बहुत कम बार जा रहे हैं तो आपका ऑर्डरिंग कॉस्ट कम हो गया, लेकिन एक बार में इकट्ठा अमाउंट ला रहे हैं तो आपका कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट क्या हो गया, बढ़ गया। यानी यहाँ टोटल आपका खर्चा होगा, अगर आप यही सिचुएशन फॉलो करेंगे तो कितने हो जाएंगे, एक लाख इक्यासी हजार तीन सौ पांच। यानी सर अगर हम अपने रूल से जो कि हमें सिखाया जा रहा है उससे चलेंगे, भले ही महीने के बहुत बार चक्कर लग रहे हैं, सोचने का फर्क है, वो सोचेगा यार तीस बार जाएंगे तो खर्चा बढ़ जाएगा, नहीं सर नहीं, यहाँ कैलकुलेशन देखो, हम तीस बार भले जा रहे हैं लेकिन हमारा टोटल फिर भी कैलकुलेट करके खर्चा एक लाख अस्सी हजार। और यहाँ पे देखो ना तो ध्यान से आपका फायदा किसका है, पैसे भी इकट्ठे पैसे देने नहीं पड़ रहे हैं, वो बैंक में होगा उसका भी ब्याज बचेगा। मैं और अगर एडवांस लेवल की बात करूं, और यहाँ पे एक इक्यासी, तो एग्जामिनर को बताना था सर कि कंपनी एडवाइस करेगा कितना मनी सेव कर पाएगा, तो सेव मनी अगर मैं लिखूं यहाँ पे तो सेव कितना कर पाएगा, इन दोनों का डिफरेंस जो कि कितना आ रहा है चार सौ पांच रुपए का सेविंग कर लेगा अगर कंपनी इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी के हिसाब से चलता है तो। कोई दिक्कत कोई परेशानी फटाफट से बता दीजिए सर। ओसी प्लस सी, बच्चे पूछे हैं सर ओसी प्लस सी कैसे लिख दिया? देखो ये ओसी नहीं ऑर्डरिंग कॉस्ट लिखा था, ये ओ ही है, सिर्फ सिर्फ ओ है सर, सिर्फ ओ है ये। क्लियर? बताइए कोई डाउट? एक क्वेश्चन आपको दिया जाए, पहले यह फॉर्मूला लिखेंगे, पहले आप फॉर्मूला लिख लीजिए, फिर एक क्वेश्चन आपको देंगे करने के लिए अभी फटाफट से।